क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए AD Education चैनल को और साथ में दबाइए घंटी के आइकन को यानी बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो की जानकारियाँ सबसे पहले पाने के लिए।
Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप देख रहे हैं NIOS DELED video lecture series. इस विडियो लेक्चर सीरीज़ में NIOS DELED syllabus के हर टॉपिक को पढ़ाया जा रहा है। तो यहाँ इससे पहले के सभी वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दे रखा है, उसमें जो लिंक है उस पर क्लिक करके सारे वीडियो लेक्चर्स पहले के देख सकते हैं। आज के इस लेक्चर में हम कवर करेंगे हमारा अगला टॉपिक जो कि है 8.3.5 कोर्स 501 ब्लॉक 3 का ये इकाई 8 का टॉपिक है। ये जो टॉपिक चल रहे हैं अध्यापक प्रशिक्षण प्रशिक्षण के बारे में चल रहे हैं, तो उसी में ये आगे का टॉपिक है प्रारंभिक स्तर पर अध्यापक शिक्षा के लिए पाठ्यचर्या। तो इसमें पॉइंट्स वाइज दिए गए हैं। ये तो पहला पॉइंट है इसमें कि एक प्राथमिक अध्यापक जो होता है वो तीन कक्षाओं को मुख्यतः लिखना, पढ़ना, अंकगणित और जीवन कौशल का अध्ययन कराता है। और इसके अतिरिक्त अध्यापक से ये अपेक्षा होती है कि वह जो बच्चे का डेवलपमेंट है कि विद्यार्थियों का और उसकी जो प्रोसेस है डेवलपमेंट की उसको देखे, उस पर नज़र रखे, उससे उसको जानता हो और साथ-साथ में बच्चा कैसे सीख सकता है बेहतर तरीके से, इस बात पर भी ध्यान दे। नेक्स्ट जो पॉइंट बताया गया है इसमें वो है प्राथमिक अध्यापक शिक्षा का विकास राज्य सरकार अध्यापक शिक्षा राज्य बोर्ड द्वारा किया जाता है और समय-समय पर इसका पुनरीक्षण भी किया जाता है। तो बताया गया है कि राज्य सरकार और अध्यापक शिक्षा बोर्ड का योगदान रहता है शिक्षा के विकास के संबंध में और इसका जो निरीक्षण है उसमें चेंजेस हैं वो समय-समय पर किए जाते हैं इसके द्वारा। अगला पॉइंट है ncert ने प्राथमिक शिक्षा के लिए जो मॉडल तैयार किया है, पाठ्यचर्या का विकास किया है मॉडल के जरिए। राज्य सरकार विश्वविद्यालय इसे एक ऐसा अपना सकते हैं और अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें चेंजेस भी कर सकते हैं। तो ncert की पाठ्यचर्या को समय-समय पर यानी कि इसके सिलेबस को समय-समय पर बदला जाता है जिससे कि कुछ बेहतर इसमें जोड़ा जा सके। और इसके आगे आने वाले पार्ट में हम समझेंगे कि किस प्रकार से जो ncert टीम ने जो पाठ्यचर्या का को विकसित करने का फ्रेमवर्क तैयार किया वो आगे हम अध्ययन करेंगे। तो इस पॉइंट में ये बताया गया है। तो ये तीन पॉइंट इसमें बताए गए हैं पाठ्यचर्या के संबंध में। सिंपल है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आगे चलते हैं 8.3.6 टॉपिक टॉपिक की तरफ, जो कि ये प्रशिक्षण के लिए संस्थागत आधारित सुविधाएं यानी कि इंफ्रा इन इंफ्रा माफ़ कीजिएगा इंफ्रास्ट्रक्चर की बात यहाँ पर की गई है। और अध्यापकों के सेवाकालीन प्रशिक्षण हेतु मूल आधारित सुविधाएं केंद्र राज्य तथा क्षेत्रीय जिला और उप जिला स्तरों पर विद्यमान होते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली उन चीज़ों की बात की जाएगी जो अलग अलग टाइप की संस्थाएँ हैं जो इसमें काम कर रही हैं। राष्ट्रीय स्तर पर ऐसी कई संस्थाएँ हैं जैसे कि एन सी ई आर टी को हमने जाना और N N N U E P A है और केंद्रीय अंग्रेजी एवं विदेशी भाषा संस्थान C I E F L जो कि हैदराबाद में है, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान सी आई I L जो कि मैसूर में है, क्षेत्रीय स्तर पर क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान है जो देश के चार क्षेत्रों में स्थापित किए गए हैं, उत्तर, पश्चिम, पूर्व और दक्षिण क्षेत्र में ये स्थापित है। हाल ही में एक और क्षेत्रीय संस्थान को शिलोंग में भी स्थापित किया गया है जिसका कार्यक्षेत्र पूरे भारत भारत के जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र है उसका रहेगा। और राज्य स्तर पर एन सी ई आर टी, जिला स्तर पर डाइट जिसके बारे में पढ़ चुके हैं, सेवाकालीन प्रशिक्षण संस्थान मौजूद हैं। और इसके अतिरिक्त राज्य स्तर पर कहीं कहीं पर राज्य शिक्षा संस्थान जिसे एस I E कहा जाता है, राज्य विज्ञान शिक्षा संस्थान जिसे S I S S C E कहा जाता है, शिक्षा में उच्चतम अध्ययन संस्थान जिसे आई ए एस ई और केंद्रीय अध्यापक शिक्षा संस्थान सी आई ई टी, उसके बाद राज्य राज्य अध्यापक शिक्षा संस्थान एस I T और जिला शैक्षिक प्रशिक्षण संस्थान प्राथमिक तथा उच्च स्तर पर कार्यरत अध्यापकों की सेवाकालीन शिक्षा संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। तो ये जो अलग अलग लेवल पर जो संस्थाएँ हैं वो शिक्षा संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति अध्यापकों की करती हैं। हाल ही में जो उप जिला स्तर पर तथा खंड स्तर पर संकुलों की स्थापना की गई है और प्रशिक्षण केंद्र खोले गए हैं और शुरू में इन केंद्रों को जिले में खोला गया था जो कि अब डी पी ई पी के अंतर्गत आते थे, अब ये सभी जगहों पर उपस्थित है। तो यहाँ पर मुख्य रूप से उन संस्थाओं के बारे में बताया गया है जो कि तरह तरह के से हर स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर, खंड स्तर पर, जिला स्तर पर अलग अलग क्षेत्रों पर अपना योगदान दे रही हैं, प्रशिक्षण दे रही हैं। तो उसके बारे में यहाँ पर बात की गई है। नेक्स्ट है 8.3.7, यहाँ पर बात की गई है अध्यापकों की भर्ती के संबंध में। तो रिक्रूटमेंट्स की बात की गई है तो हम सभी जानते ही हैं कि किस किस तरह से अध्यापकों की भर्तियाँ की जाती हैं। अलग अलग राज्यों में इसके संबंध में अलग अलग प्रक्रियाएँ अपनाई जाती हैं। कहीं पर प्रतियोगी परीक्षा ली जाती है जिसके आधार पर भर्ती की जाती है और कुछ राज्यों में जो शैक्षणिक और जो प्रोफेशनल पृष्ठभूमि है किसी भी कैंडिडेट की, उसके आधार पर किया जाता है। किसी का मेरिट का निर्धारण द्वारा होता है और उसके अलावा परीक्षा और अध्यापन अनुभव कितना है और मेरिट, इन सभी को आधार बनाया जाता है। और कुछ राज्यों में इस बात पर ध्यान दिया जाता है कि शैक्षणिक योग्यताएँ के आधार पर जो मेरिट बनी है उसको अपनाया जाए। इसके अतिरिक्त कुछ मौखिक परीक्षा या साक्षात्कार या इंटरव्यूज़ के भी ज़रिए ये लिया जाता है। तो ये सब आप जानते ही हैं किस किस तरह से एक तरह से परीक्षा ली जाती है। उसमें टेस्ट हो सकते हैं, इंटरव्यू भी हो सकता है और आपका एक्सपीरियंस मांगा जा सकता है। तो कई जगह पर ये सब कुछ मांगा जाता है, कई जगह पर केवल अलग अलग चीज़ें ही मांगी जाती हैं। तो इस तरह से ये रिक्रूटमेंट के बताया गया है किस तरह से भर्ती का कॉन्सेप्ट होता है। आगे बढ़ते हैं 8.4 की तरफ। प्रारंभिक अध्यापकों की शिक्षा के लिए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क की बात की गई है। 2009 का जो है इसके प्रमुख पक्षों के बारे में बात करेंगे। तो एन सी एफ टी ई जिसे कहा जाता है। इससे पहले हम एन सी एफ यानी कि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क पढ़ चुके हैं। यहाँ हम उस फ्रेमवर्क को पढ़ेंगे। एक तरह से ये अध्यापक शिक्षा के संबंध में फ्रेमवर्क है, उसके बारे में पढ़ेंगे। और इसमें स्टार्ट इस तरह से किया गया है कि अध्यापक शिक्षा और विद्यालय शिक्षा एक बहुत ही कनेक्टेड हैं, एक दूसरे से एक जुड़े हुए हैं, क्योंकि जितने अच्छे क्वालिटी के अध्यापक होंगे, जितने टीचर्स में क्वालिटी होगी, उनका ज्ञान होगा, उनका स्तर अच्छा होगा, उतने ही वो अच्छी शिक्षा देंगे, अच्छी नॉलेज देंगे और इससे विद्यार्थियों का स्तर बढ़ेगा और शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसमें सुधार आएगा। और इस तरह से ये बहुत आवश्यक हो जाता है। जो राष्ट्रीय वैश्विक स्तर पर तीव्रता से बदल रहे शिक्षा के परिदृश्य यानी कि जो जिस हिसाब से बदल रही है शिक्षा, उसके लिए बहुत अनिवार्य होता है, उसके अनुसार ये होना चाहिए। तो ये इसमें बताया गया है। नीचे इसमें बताया गया है 8.4.1 में स्तर वन बताया गया है, स्तर बताए गए हैं, इसके स्टेजेस। प्राथमिक स्तर के लिए अध्यापक शिक्षा कक्षा एक से पाँच तक के लिए बताया, क्या बताया गया है ये जानेंगे हम। तो उसमें पॉइंट दे रखा है तर्काधार। तर्क आधार का मतलब ये है कि प्रशिक्षण प्रक्रिया और प्राविधि है जैसे बोलते हैं, अध्यापक का सशक्तिकरण करने के लिए आवश्यक है। यानी कि प्रशिक्षण अध्यापक को बेहतर बनाता है, ये हम सब जानते हैं। प्रशिक्षण के जरिए आप बेहतर को सीख सकते हैं। उससे क्या होता है कि जो सोसाइटी में, समाज में जो मुश्किलें हैं, जो जो जटिल और कहना चाहिए डेवलपमेंट की जो प्रोसेस है, विकास करने की जो प्रक्रिया है, उसके उसकी उन चीज़ों का एक सही ढंग से ज्ञान हो पाता है प्रशिक्षण के ज़रिए। और अध्यापक की रूपरेखा देखा जाए तो एक अध्यापक केवल एक विशेषज्ञ नहीं होता, बल्कि एक सिखाने के एक कहना चाहिए एक मैनेजर की तरह काम करता है, एक सुसाधक की तरह काम करता है, जिससे कि बहुत बड़ा योगदान उसका हो जाता है। अतः राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क में प्रारंभिक शिक्षा के लिए एक लचीला ढांचा प्रस्तुत किया गया है, एक फ्लेक्सिबल ढांचा, एक स्ट्रक्चर, जिससे कि स्थानीय वातावरण के अनुसार ये अनुकूल होने की इसमें काफ़ी गुंजाइश हो, यानी कि जो लोकल माहौल चल रहा है और जो चीज़ें हैं, जो आवश्यकता है उसके अनुसार ये अपना योगदान दे सके और कुछ बेहतर सिखा सके और इनपुट दे सके बेहतर। अगला पॉइंट दे रखा है पाठ्यक्रम विषय वस्तु। तो यहाँ पाठ्यक्रम की बात की गई है तो एन सी एफ टी ई यानी कि अध्यापक शिक्षा फ्रेमवर्क में जैसे कि विकासशील भारतीय समाज नामक पाठ्यक्रम में उन दबाव क्षेत्रों को ध्यान रखा जाता है, यानी कि एनसीएफ में 2005 में जो मुद्दे सुझाए गए हैं, बच्चों का अधिकार हो, मानव अधिकार हो, मूल्य हो उनके, सामान्य विशेषताएँ हो, देश में सामाजिक आर्थिक स्थिति क्या है और विज्ञान और तकनीक की क्या क्षेत्र हैं विभिन्न प्रकार के और क्या-क्या महत्वपूर्ण घटनाएँ इस संबंध में हो रही हैं, इनका इन सब के बारे में जानकारी देना, जोड़ना इसको विषय वस्तु में और पाठ्यक्रम में। इनका उद्देश्य अध्यापकों को हर तरह की वो चीज़ों से अवगत कराना है जिससे उसको कार्य करने में आसानी हो और जो विद्यार्थियों तक बेहतर चीज़ों को पहुँचा सके हर तरह से। तो 2005 की एनसीएफ के पाठ्यक्रम के मुख्य मुद्दों को भी, बिंदुओं को भी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम में एक तरह से जोड़ा गया है इसमें। अध्यापक और अधिगम को के मनो, अगला पॉइंट है अध्यापक और अधिगम के मनोविज्ञान, स्वास्थ्य, शारीरिक शिक्षा, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए पाठ्यक्रम में अनिवार्य सैद्धांतिक घटक हो। तो जैसा कि पहले भी मैंने बताया है कि जो भी शिक्षा दी जा रही है, अध्यापकों को जो ट्रेनिंग दी जा रही है या सिखाया जा रहा है अध्यापन में, वो स्वास्थ्य, शारीरिक शिक्षा की भी उसमें जानकारी हो, बच्चों ऐसे विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को किस तरह से पढ़ाया जा सकता है इसके बारे में भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सिद्धांत सिखाए जाने चाहिए, जिनकी आवश्यकता सीखने वाले और जो वहाँ की समुदाय है, जो कम्युनिटी है, समाज को समझने के लिए इसकी आवश्यकता पड़ती है। तो इनमें जो इंटरनल आंतरिक और बाह्य बलों का उद्देश्य है जो विद्यालय को प्रभावित करते हैं। साथ ही साथ उन सभी कारणों को का भी की जानकारी दी जाती है जो एक सीखने वाले को प्रभावित करते हैं, यानी कि सीखने वाले को क्या चाहिए, उसकी क्या आवश्यकता है, इसको समझने की जानकारी भी इसमें जोड़ी जानी चाहिए। तो ये इसमें बताया गया है। अगला है इसमें पॉइंट, विद्यालय संगठन और प्राथमिक विद्यालय विषयों का शिक्षात्मक विश्लेषण अनिवार्य है। तो जो भी विद्यालय संगठन बनाए जाते हैं और प्राथमिक स्तर पर जो विद्यालय उनमें जो विषय होते हैं, जो सब्जेक्ट होते हैं, उनका एक एनालाइजेशन करना आना चाहिए कि क्योंकि ये अध्यापक के रूप में कार्य करने के लिए एक ठोस आधार प्रस्तुत करते हैं। तो जब तक आप आप विश्लेषण नहीं कर पाएंगे आवश्यकताओं का और प्राथमिक स्तर पर जो सब्जेक्ट है उनके शिक्षण के हिसाब से, तब तक आप उसमें कुछ सुधार करने के लिए, कुछ बेहतर करने के लिए योगदान नहीं दे पाएंगे। तो ये आवश्यक है। तो ये बताया गया है पाठ्यक्रम विषय वस्तु के बारे में। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे, प्रशिक्षण के बारे में। तो प्रशिक्षण कार्यक्रम में सिद्धांत और व्यवहार दोनों के मध्य एक संबंध स्थापित करने की बात की गई है, यानी कि जो भी सिद्धांत बताए जाते हैं, सैद्धांतिक चीज़ें हम पढ़ते हैं ट्रेनिंग कार्यक्रमों में, उन्हें व्यवहारिक रूप से, यानी कि एक तरह से कहना चाहिए प्रैक्टिकल्स में कैसे लाया जा सकता है, इसके संबंध को स्थापित करना, यानी कि उसको प्रैक्टिकल चीज़ों से जोड़ना। अगला पॉइंट है जो पाठ्यचर्या क्षेत्र है, यानी कि जो आ, आ, कहना चाहिए एक तरह से सिलेबस के जो भी पार्ट हैं, उनको जो बाहर का वातावरण है, यानी कि रियल लाइफ के जो चीज़ें हैं उनसे कैसे जोड़ा जा सके, मतलब उसको रियल लाइफ से कैसे कनेक्ट करके चीज़ें सिखाई जा सकें, तो ये इसमें होना चाहिए। अध्यापकों को अपने व्यवसाय में बहुत सी समस्याओं से, यानी कि इस तरह से कई तरह की परेशानियाँ जो आती हैं और कई तरह के मुद्दे होते हैं जिनको उनको समझना होता है और इन समस्याओं को सुलझाना, इनको किस तरह से हैंडल करना है, किस तरह से सुधारना है जिससे कि इसको चीज़ों को बेहतर बनाया जा सके। तो सुधारने के लिए उनमें एक तरह की एबिलिटी पैदा करना जिससे कि वो इसके लिए इसको उनको जो क्रियात्मक शोध है, जो एक्टिव रिसर्च है एक तरह से, उसको इसमें जोड़ा जाना चाहिए प्रशिक्षण के कार्यक्रम में। तो यहाँ प्रशिक्षण के ये तीन पॉइंट बताए गए हैं। इसमें बताया गया है कि आगे के राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा पाठ्यक्रम में यह सुझाया गया इस संबंध में कि विभिन्न राज्य पाठ्यक्रमों की जो विषय वस्तु है, जो भी उसमें कंटेंट डाले गए हैं, वो क्षेत्र और इस तरह से विशिष्ट बनाए जाएं कि वो इसमें कभी भी कोई ज़रूरत हो तो इसमें कोई भी चीज़ों को जोड़ा जा सके आवश्यकता अनुसार। तो ये इसमें बताया बताया गया है। आगे जो पॉइंट दिया गया है वो पाठ्यचर्या संचालन के बारे में दिया गया है। तो उसमें तीन पॉइंट बताए गए हैं, सिद्धांत, शिक्षण शास्त्र और प्रायोगिक कार्य। तो इन सबको हमें एकीकृत करना होता है। आइए इनको एक एक करके समझते हैं। तो पाठ्यचर्या संचालन सबसे पहला है सिद्धांत। तो सैद्धांतिक रूप से पाठ्यचर्या संपादन में कई तरी कई तरह की चीज़ों को शामिल करना, जैसे कि व्याख्यान यानी लेक्चर्स हैं, चर्चाएं हैं, डिस्कशंस हैं, सेमिनार है, मीडिया है, मीडिया समर्थित अध्ययन, ट्यूटोरियल्स हैं, सेल्फ स्टडी है, स्व अध्ययन, प्रैक्टिकल्स हैं, इसमें शामिल किया जाने चाहिए। और प्रशिक्षण की अवधि में विषय आधारित ज्ञान को उचित महत्व दिया जाना चाहिए। तो ये सिद्धांतिक रूप से इसमें बताया गया है, इन चीज़ों पर बल दिया गया है। अगला पॉइंट है शिक्षण शास्त्र, पेडागॉजी की बात की गई है। तो शिक्षण शास्त्र विश्लेषण का मुख्य अर्थ ये है कि आपको कैसे पढ़ाना चाहिए, आप कैसे पढ़ाते हैं। आप अगर ये जान लेते हैं और इस विज्ञान को समझ लेते हैं तो ये आपके अध्यापक के रूप में जो उद्देश्य है, कक्षा प्रबंधन है, मूल्यांकन की जो भी रचनाएं हैं, एवेल्युएशन की, वो आप समझने में आपकी मदद करता है। और यह अपेक्षा की जाती है एक अध्यापक अपने अध्यापन के लिए कि उसे विषय वस्तु का पूरा ज्ञान हो, सिलेबस की सारी, और शिक्षा शिक्षा शास्त्रीय विश्लेषण वो कर सके और आधारित पाठ्यक्रमों के आधार पर जो भी जानकारी प्राप्त होती है उसका सही उपयोग कर सके, यानी कि सीखने की सही टेक्निक आप समझ सकें सिखाने की। उसके बाद पॉइंट है प्रायोगिक क्रियाकलाप। तो सैद्धांतिक अवधारणाओं के लिए प्रायोगिक कार्य एक अनिवार्य घटक है, यानी कि प्रैक्टिकल्स के जरिए, प्रायोगिक क्रियाकलापों के जरिए विभिन्न विद्यालय अनुभव, कार्य शिक्षा, विद्यालय समुदाय, क्रियात्मक शोध संबंधी जो भी परियोजनाएं होती हैं और जो भी शैक्षणिक एजुकेशनल क्रियाकलाप होते हैं वो विद्यार्थियों के व्यक्तित्व की विकास की ओर को बढ़ावा देते हैं। और भावी सारे जो अध्यापक हैं उनको ये सीखना चाहिए कि किस तरह से वो प्रैक्टिकल्स के जरिए सिखा सकते हैं। तो ये इसमें बताया गया है। तो इस टॉपिक में पसंद आई, इस वीडियो लेक्चर को यहीं खत्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को।